Hello friends, once again welcome back to the channel forward smile. Motherhood के एक नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to make your baby diaper free. तो ये हर पेरेंट्स के लिए बहुत एक चैलेंजिंग टॉपिक है। तो इस वीडियो में हम टोटल डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप अपनी baby को डायपर फ्री कर सकते हो और कितना ईजी है डायपर फ्री करना। सो, वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। So without wasting much time let's get started. Baby को डायपर पहनाना है या नहीं, इसको लेकर भी काफ़ी लोगों के मन में काफ़ी डाउट्स होते हैं। तो इसके ऊपर भी वीडियोस हमारे चैनल में हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हो। डायपर पहनाना जितना इजी है उतना ही मुश्किल का काम हमें लगता है जब भी बात आती है baby को डायपर फ्री करने की। मतलब जब भी हम पेरेंट्स सोचते हैं कि इस टाइम से हम विदाउट डायपर अपने baby को रखेंगे, तो इसमें सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखना है वो है डोंट टेक रश। मतलब बिल्कुल भी रश मत कीजिए। किसी का भी बच्चे को देख के आप ये मत कीजिए कि इसका बच्चा डायपर फ्री हो चुका है तो अभी से हम भी अपने बच्चे को डायपर फ्री करें, या फिर कोई भी आपको बोले कि डेढ़ साल दो साल की हो चुकी है बच्चे अभी भी डायपर पहनती है, अभी तक डायपर फ्री नहीं करवाए, इस टाइम तो हमारे बच्चे डायपर फ्री हो चुके थे। आप इस बात को बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए। हर एक बच्चे का अलग टाइमिंग होता है हर चीज़ सीखने का, और आपको भी जब डायपर फ्री करना है आपको भी बच्चे को वो टाइम देना है। तो हो सकता है आप तब तक वो टाइम मैनेज ना कर पाए हो, तो जब भी आप खुद टाइम निकाल सको कि इस टाइम तक आपको अपने आप बच्चे को टाइम दे सकोगे कि डायपर फ्री करने के लिए जो टाइम देना है, और आपका बच्चा भी रेडी हो, उसका माइंड बॉडी बहुत रेडी हो डायपर फ्री होने के लिए, तब जाके आप बच्चे को डायपर फ्री करने के लिए स्टार्ट करो। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है आप जब भी बच्चे को डायपर फ्री करने के सोचो आप समर के टाइम को चूज़ करो, क्योंकि विंटर और मानसून के मुकाबले बच्चे समर में पी कम करते हैं। तो समर के टाइम को अगर आप चूज़ करो, जब भी आप पहली बार बच्चे को डायपर फ्री करने के लिए सोचोगे या फिर करना स्टार्ट करोगे, बच्चे काफ़ी टाइम पैंट में या फिर बिस्तर पे सुसु पॉटी कर देंगे। तो समर के टाइम को अगर आप चूज़ करते हो तो उस टाइम वो सारी चीज़ें वॉश करने में या फिर धूप के होने से वो सारी चीज़ सुखाने में भी आपको मदद मिलेगी। तो आप समर के टाइम को चूज़ करो जब भी आप ये स्टार्ट करना चाहते हो। नेक्स्ट जो है, जब भी आप पहले डायपर फ्री करने का स्टार्ट करो तो आप दिन के टाइम को टारगेट करो। पहले आप दिन के डायपर को छुड़वाने की स्टार्ट करो, उसके बाद जाके आप रात के टाइम को टारगेट करो। पहले ही अगर आप रात को डायपर फ्री रखने का स्टार्ट करने जाओगे तो वो बहुत ही डिफ़िकल्ट होगा और लगभग मुश्किल होगा आपके लिए, बहुत परेशान हो जाएंगे आप लोग। तो आप पहले दिन का डायपर छुड़वाने की कोशिश करो, पहले दिन को आप टारगेट करो, दिन में आप बच्चे को कोशिश करो डायपर फ्री रखने की, क्योंकि दिन के टाइम में बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा दो से ढाई घंटे सोते हैं। तो उस टाइम को अगर आप टारगेट करो तो आपके लिए ये मैनेज करना आपके खुद के लिए भी ईजी होगा। रात के टाइम बच्चे बहुत ज़्यादा देर तक सोते हैं, लगभग आठ नौ घंटे होते हैं, आप भी सोए हुए होते हो, तो उस टाइम पे अगर आप पहले करने जाओ तो आपके लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगी।
नेक्स्ट जो चीज़ आपको फॉलो करनी है कि काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जब भी उन लोगों को सुसु या फिर पॉटी आती है वो कुछ साइन देते हैं, जैसे कि कुछ बच्चे थोड़ा सा छटपटाते लगते हैं या फिर कुछ स्टिफ हो जाते हैं। तो ये चीज़ों को अगर आप एक बार ऑब्ज़र्व कर लो, एक बार पकड़ लो कि आपका बच्चा क्या साइन दे रहा है, तो उन चीज़ को पकड़ के आप तुरंत जाके बच्चे को अगर वॉशरूम में ले जाओ तो आप देखोगे बच्चे सुसु या फिर पॉटी करते ही हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको ऑब्ज़र्व करना है, थोड़ा सा एक बार ऑब्ज़र्व कर लिया तो उसको फॉलो करिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि बच्चे ये साइन आपको दे रहे हैं। नेक्स्ट मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आप ये ट्रेन करना आपके बच्चे को तब स्टार्ट करो जब आपका बच्चा थोड़ा सा कम्युनिकेट करना सीख जाए। कम्युनिकेट मतलब ये नहीं कि एकदम प्रॉपर से आपको बता पाए कि मुझे सुसु आई है, पॉटी आई है, पर थोड़ा सा आपके बात को समझ सके, आपको भी थोड़ा सा कुछ समझा सके। जैसे कि आप अभी बच्चे को, बच्चे से बात करो, आप बच्चे को ये समझाओ कि अभी से आपको डायपर फ्री होना है, विदाउट डायपर रहना है, आपको अभी से वॉशरूम में जाके टॉयलेट पॉटी करना है। कि आप, आप या फिर घर का कोई भी जब वॉशरूम यूज़ करे तो आप बच्चे को तभी दिखाओ या फिर बोलो कि देखो मम्मा टॉयलेट यूज़ कर रही है, पापा टॉयलेट यूज़ कर रहे हैं, हम सब वॉशरूम में जाके टॉयलेट पॉटी करते हैं, हम लोग फ्लोर पे नहीं करते, पैंट्स पे नहीं करते। तो ये जितना भी आप अपने बच्चे के साथ कम्युनिकेट करोगे, बच्चे के ब्रेन में भी ये बात जाती रहेगी और बच्चे भी समझने की कोशिश करते रहेंगे कि हाँ, उसे भी धीरे धीरे जाके वॉशरूम में ही ये सब करना है। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी, आप जब भी डायपर ट्रेन करने के स्टार्ट करो तो आप बच्चे के डेढ़ से दो साल की एज से स्टार्ट करो, क्योंकि इस टाइम के बच्चे के पहले यूरिन से सेकेंड यूरिन का एक टाइमिंग का गैप होता है, फोर्टी फाइव से एक घंटे, फोर्टी फाइव मिनट से एक घंटे का एक टाइमिंग गैप होता है। तो उसका एक हेर फेर कुछ होगा, कुछ बच्चे शायद थर्टी फाइव मिनट्स फोर्टी मिनट्स में कर ले। उस टाइम को आप थोड़े दिन दे के एक दो दिन फॉलो करो, फॉलो करके उस टाइम को अगर आप कैच कर लो तो उस टाइम के अंतर अंतर आप जब भी बच्चे को वॉशरूम पे ले जाओगे तो देखोगे आपका बच्चा वॉशरूम में ही यूरिन पास करेगा। पहले कुछ दिन हो सकता है, होगा ही ये कि आपका बच्चा पैंट में या फिर बिस्तर पे यूरिन पास कर दे, तो इस टाइम को आप डांट फटकार मत लगाओ, आप बच्चे को धमकाओ मत, डराओ मत, पर आपको बच्चे को समझाना है धीरे धीरे करके कि देखो अभी तुम बड़े हो रहे हो, अभी तुम्हें पैंट में सुसु नहीं करना, बिस्तर में सुसु नहीं करना है, तुम्हें बताना है बड़ों को, मम्मी को, पापा को बताना है कि तुम्हें यूरिन आई है, टॉयलेट आई है, पॉटी आई है, तो हम तुम्हें वॉशरूम में ले जाएंगे, तो वहाँ पे ही तुम्हें करना है। इस चीज़ को आपको धीरे धीरे बच्चे को भी समझाना है और टाइम देना है बच्चे को। आप ये मत सोचिए कि एक दिन में ही आपका बच्चा ये सीख जाएगा, आपको धीरे धीरे टाइम देना है। कुछ बच्चे को जल्दी सीख जाते हैं, कुछ बच्चे को टाइम लगता है, पर सीख जाता है, थोड़ा सा टाइम देने पे बच्चे सीख जाते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ आपको करना है, आप जब भी बच्चे को दिन के टाइम पे भी हो या फिर रात के टाइम पे भी हो, जब भी आप बच्चे को सुलाओ उससे पहले आप बच्चे को खाना खिलाते हो, एक डेढ़ घंटे बच्चे पहले आप बच्चे को पानी पिलाते हो, तो सुलाने से पहले आपको ये करना ही है, दिन के टाइम भी रात के टाइम भी आपको बच्चे को वॉशरूम में ले जाके उसको पी करवा के ही फिर सुलाना है। तो आप काफ़ी दिन ऐसे डे के टाइम पहले तो ट्राई करो डायपर फ्री रखने की, उसके बाद जब आप रात के टाइम पे डायपर फ्री करने के जाओगे, उससे पहले आप रात को डायपर पहना रहे हो तो आप ये फॉलो करोगे। काफ़ी दिन होता है, डेढ़ दो साल हो जाने के बाद से बच्चे, काफ़ी दिन ऐसा होता है कि बच्चे को आप डायपर सुसु करा के सुला दिया, डायपर पहना के, फ्रेश डायपर पहना के सुला दिया, पर आप सुबह उठ के देखोगे कि डायपर बिल्कुल ड्राई है, मतलब बच्चे ने यूरिन पास ही नहीं किया है। ऐसे कुछ दिन जाते जाते कुछ दिन ऐसा होगा कि बच्चे ने एक बार यूरिन पास किया है। जो बच्चे बार बार यूरिन पास करते थे वो एक बार रात को यूरिन पास किया है। मतलब बच्चे का एज भी जितना बढ़ता है, बच्चे के यूरिन का जो ब्लैडर है वो भी धीरे धीरे उसका भी आ, वो भी बड़ा होता है, उसका भी स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ता है। और बच्चे के माइंड में भी ये ऐसा एक, आप जैसे वो उसको प्रैक्टिस करवाते रहते हो तो बच्चे के माइंड पे भी ये हो जाता है, उसका भी स्टोर करने का कैपेसिटी, उसको भी होल्ड करने का, यूरिन होल्ड करने का कैपेसिटी भी बढ़ते रहता है। तो आप जैसे जैसे फॉलो करते जाओगे कि उसका डायपर ड्राई बिल्कुल निकल रहा है, उसके बाद धीरे धीरे जाके आप एक दिन उसको डायपर फ्री रख के जब रात को सुलाओगे, फिर धीरे धीरे देखोगे कि बच्चा रात को भी यूरिन पास नहीं कर रहा है। पर जब भी आप पहली बार रात को ट्राई करो डायपर के सिवाय सुलाने की, आप करो क्या, आप बच्चे बेड के नीचे ड्राई शीट होता है उसको एकदम से बिछा के सुलाए बच्चे को। ऐसा ही नहीं कि आपने देख लिया कि दिन में बच्चा सुसु नहीं कर रहा है पैंट पे, बिस्तर पे, तो आपने रात को भी ऐसे ही सुला दिया। हो सकता है एक्सीडेंटली कभी भी बच्चा सुसु कर दे बिस्तर पे, तब आपके लिए परेशानी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, बच्चे बेड पे एक ड्राई शीट बिछा के रख रखना है, क्योंकि एक्सीडेंटली अगर कभी भी बच्चा ये कर दे तो आपको तकलीफ़ ना हो, या फिर उस टाइम पे बिस्तर चेंज करना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है रात के टाइम पे। आपको एक बच्चे का एक एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो भी अपने साथ लेके कुछ दिनों तक सोना है। मतलब लगभग तो आपको आठ से एक साल तक आपको ये ड्राई शीट भी बिस्तर पे बिछा के रखना है, आपको कपड़ा भी एक्स्ट्रा लेके सोना है। तो इस तरह से करते करते आप देखोगे कि बच्चा धीरे धीरे रात को भी यूरिन पास करना बंद कर देगा डायपर पे। फिर आप एकदम रिलैक्स हो जाओगे, धीरे धीरे बच्चा एकदम डायपर फ्री हो जाएगा, वो बोलना भी सीख जाएगा कि उसका सुसु आई है, पॉटी आई है। तो ऐसे आपको मैनेज करना है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करना है और आपको इसे प्रैक्टिस में रखना है। हर चीज़ को अगर आप प्रैक्टिस में रखोगे तो वो धीरे-धीरे हमारी आदत में बन जाती है। ऐसा नहीं कि आप एक दो दिन ट्राई करो उसके बाद आपने छोड़ दिया तो बच्चे का भी आदत नहीं होगी कि वो वॉशरूम में जाके ही यूरिन पास करेगा। तो मैंने जिनिया के साथ जो किया था वो भी मैंने ऐसे ही किया था, एक दिन दो दिन पहले पहले वो पैंट पे कर देती थी, बिस्तर पे कर देती थी, बहुत प्रॉब्लम होती थी, बट उसको प्रैक्टिस में रखना है। आपको ट्राई करते जाना है कि आपको इस टाइम के अंदर अंदर आपको बच्चे को वॉशरूम में ले जाना है। कभी टाइम ऐसा होता था कि मैं 45 मिनट्स या फिर वन आवर के बाद बाद जिनिया को वॉशरूम ले जाती थी। काफ़ी टाइम ऐसा होता था कि वो उस टाइम पे यूरिन करे या फिर काफ़ी टाइम ऐसा होता था कि वो उसने कुछ भी नहीं, यूरिन नहीं पास किया। तो ये आपके साथ भी होगा, पर आपको ट्राई करते जाना है, आपको ये कंटिन्यू करते जाना है। एक दिन, दो दिन, तीन दिन आप ऐसे करते जाओगे, फिर धीरे धीरे बच्चा का भी ये हैबिट हो जाएगा, वो भी समझ में लग जाएगा कि उसको अभी धीरे धीरे वॉशरूम में जाके ही ये सब करना है। तो आप ये प्रैक्टिस बंद मत कीजिए। पहले कुछ दिन आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, प्रॉब्लम होगी, ऐसा भी लगेगा कि बहुत मतलब बच्चे का भी नींद खुल जाएगा, आपका भी नींद खुल जाएगा, बट इसको प्रैक्टिस में रखने से धीरे धीरे बच्चे का भी ये हैबिट हो जाएगा और आप भी धीरे धीरे बच्चे को डायपर फ्री रख पाओगे। तो होप करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगेगा, आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से आपको ट्राई करते जाना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी काफ़ी लोग जान सकें। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं एक नए वीडियो में। Take care, stay safe and wear mask.